पूर्व middle order batsman Suresh Raina ने हाल ही में एम्स्टर्डम में अपना एक नया रेस्टोरेंट खोला है, जिसको लेकर वो काफी एक्साइटेड भी दिख रहे हैं। हालांकि रेस्टोरेंट खोलने वाले वो पहले क्रिकेटर नहीं हैं। तो आइए जानते हैं ऐसे पांच क्रिकेटर्स के बारे में जिन्होंने क्रिकेट फील्ड के साथ और बाद में रेस्टोरेंट बिजनेस की ओर आगे बढ़े हैं। तो लिस्ट में सबसे पहला नाम है इंडिया के किंग कोहली का, जो कि वन एट कॉम्यून के नाम से फाइन डाइनिंग रेस्टोरेंट चलाते हैं, जो कि अपने खाने और एम्बियंस को लेके बहुत ही पॉपुलर है। और इस जगह के खाने का लुत्फ आप दिल्ली, कोलकाता और पुणे और साथ ही मुंबई में भी ले सकते हैं। तो इस लिस्ट में दूसरा नाम है रविंद्र जडेजा का, जो कि गुजरात के राजकोट में जड्डू फूड फील्ड से एक रेस्टोरेंट चलाते हैं, जो कि 24 इंटू सेवन फैसिलिटी प्रोवाइड करवाता है। और इस जगह पर आप गुजरात के प्रसिद्ध वेजिटेरियन डेलिकेशियस का आनंद ले सकते हैं। आगे बढ़ते हुए लिस्ट में तीसरा नाम आता है जहीर खान का, जो पुणे के पॉश इलाके में डाइन फाइन के नाम से एक लग्जरियस रेस्टोरेंट चलाते हैं। रेटिंग की माने तो ये जगह अपने आप में परफेक्ट खाने को लेकर और लोकल्स और टूरिस्ट्स दोनों के बीच ही काफ़ी फिट बैठती है। ये जगह डेट नाइट के साथ साथ फ्रेंड्स गैदरिंग के लिए भी अनुकूल है। तो इलेवेंस बाय कपिल देव का नाम भी इस लिस्ट में शामिल है। इस रेस्टोरेंट में आपको पूरा क्रिकेटिंग एक्सपीरियंस देगी। इसकी फ्लोरिंग आर्टिफिशियल टर्फ की है। मैच के दिनों में ये जगह काफ़ी क्राउडेड हो जाती है और इस जगह की मस्ट have Thai food आपको ज़रूर ट्राई करना चाहिए। साथ ही साथ इंडियन और चाइनीज़ क्यूजन भी बेहद लाजवाब है। तो इस लिस्ट में आखिरी नाम है श्रीलंका के पूर्व क्रिकेटर्स का, जिन्होंने अपनी ऑन फील्ड पार्टनरशिप को ऑफ फील्ड पार्टनरशिप तक कायम रखा। मिनिस्ट्री ऑफ क्रैब से अपना रेस्टोरेंट चैन स्टार्ट का काम कुमार संगकारा और महिला जयवर्धने ने किया और नाम के मुताबिक ये अपने क्रैब और सी फूड को लेकर काफ़ी पॉपुलर है और इसके खाने का लुत्फ आप मुंबई में भी ले सकते हैं। और ऐसे ही तमाम अनोखी जानकारी के लिए देखते रहिए जनतंत्र डिजिटल।